स्टार्ट। हाँ जी, तो एलिप्स करना है, ठीक है, हेडिंग दे दो, करें, शुरू करें। देखो, अ, सबसे पहले अगेन डेफिनेशन के अकॉर्डिंगली अगर देखा जाए, ठीक है, अ, वेरिएबल पॉइंट, ठीक है, वो एलिप्स बनाएगा जब उसका एक फिक्स पॉइंट से डिस्टेंस एंड फिक्स लाइन से डिस्टेंस का रेशियो कांस्टेंट होगा, और वो कांस्टेंट होना चाहिए एलिप्स के लिए 0 टू 1 के बीच में। That is P S by P M should be equal to E and E belongs to 0 to 1। Then in that case P का लोकस फॉलो करेगा एलिप्टिकल एलिप्स का, ठीक है। तो लेट्स से हमारे पास S है, अ, fix point alpha comma beta, ठीक है, this is P point x comma y, तो P S and fix line that is L x plus M Y plus N equal to 0। तो ये distance P S by P M that is equal to E constant eccentricity and E belongs to 0 to 1 for ellipse. अब अगर मैं इसके अंदर proper P S and P M की वैल्यू पुट कर दूं as per the given point and the line, तो क्या बन के आएगा, x minus alpha का square plus y minus beta का square under the root divided by, अब इस पॉइंट का इस लाइन से डिस्टेंस, तो वो आ जाएगा L x plus M Y plus N का mod by L square plus M square under the root, that is equal to E. ये आ गया। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, रूट वगैरह हटाने के लिए स्क्वेयरिंग कर दो, तो अपने आप जो इक्वेशन बन के आएगी वो कौन सी बन के आएगी, two variable two degree equation, जो स्टैंडर्ड इक्वेशन अपनी कौन सी इक्वेशन बन के आएगी, that is a x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero. अपने आप ऐसी इक्वेशन बन के आ जाएगी। ये समझ में आ रहा है, ठीक। तो अगर ऐसी इक्वेशन डायरेक्टली दे रखी है हमें, तो इसके एलिप्स को रिप्रेजेंट करने की क्या कंडीशन होती है, दो कंडीशंस। पहला, delta should not be equal to zero, क्योंकि अगर डेल्टा जीरो तो वो क्या रिप्रेजेंट करता है, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन, तो delta should not be equal to zero for conic, ठीक है। सेकंड, H square should be less than A B. Again ये कंडीशन कहां से आएगी, ये हाइपरबोला के अंदर हम देखेंगे। पैराबोला की, इलिप्स की, हाइपरबोला की, तीनों की कंडीशन जो आती है, पैराबोला के अंदर क्या होता है, H square equal to A B, ellipse के अंदर H square less than A B and hyperbola में क्या होता है, H square greater than A B. ये कंडीशन कहां से आती है, हाइपरबोला के थ्रू। एसिम्प्टोट्स आएंगे वहां से हमारी ये कंडीशन बन के आएगी। क्लियर है? श्योर? चलो तो ये तो ठीक है। अब जब हमने इक्वेशन को डिराइव किया था x square by a square plus y square by b square equal to one, ठीक है, जब हमने इस इक्वेशन को डिराइव किया था तो तीन मेन चीजें हमने यूज की थी, मतलब पहले निकाली थी। पहला फोकस का डिस्टेंस एंड डायरेक्ट्रिक्स का डिस्टेंस, ठीक है, A E and A by E ये निकाला था, डिराइव किया था हमने, ठीक है। फोकस का डिस्टेंस क्या होता है सेंटर से, ए ई। ए ई का मतलब semi major axis into E eccentricity. Vertical में भी यही रहेगा, बस जो सेमी मेजर एक्सिस है वर्टिकल में वो बन जाएगा बी, तो इसलिए वहां पे बन जाएगा बीई। अब डायरेक्ट्रिक्स का डिस्टेंस कितना होता है, A by E, that is again semi major axis by E, eccentricity. Clear है? सेकेंड चीज जो हमने की थी वो था कि, अ, इलिप्स के ऊपर आने वाले किसी भी पॉइंट का जो दोनों फोकसेस होते हैं उनसे डिस्टेंसेस का सम क्या होता है, constant, and that constant is 2a।
to
ये हमने प्रॉपर्टी की है, ये हमने डिराइव किया था, इसके रिलेटेड अभी हम बेसिक क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। फिर हमने तीसरी प्रॉपर्टी की थी, that is जो ए बी एंड ई को रिलेट करता है, that is b square equal to a square into 1 minus e square, that is semi minor axis का square equal to semi major axis का square into 1 minus e square, चाहे हॉरिजॉन्टल है चाहे वर्टिकल है।
वर्टिकल में डिस्टेंस टू भी होगा कांस्टेंट।
हाँ बिल्कुल, वर्टिकल में ऑब्वियसली वो क्या हो जाएगा, टू बी हो जाएगा, ठीक है। अब इसी के रिलेटेड जो यहां तक किया है हमने, इसी के रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आएंगे जो इन्हीं प्रॉपर्टी बेस्ड होंगे, ठीक है। पहले काम करो, ये नोट करो, करो जल्दी करो।
चले डन। अभी देखो, अ, जैसे इस क्वेश्चन को ऑब्जर्व करो, ठीक है, एक पॉइंट दे रखा है minus four comma zero, sorry minus four comma zero and four comma zero, ठीक है। वो बोल रहा है कि P S plus P S dash where this is S and this is S dash, that is equal to 10. तो under this condition where S and S dash are this and this, right? Under this condition find the locus of point P. ठीक है, under this condition find the locus of point P. सब क्वेश्चन समझ में आया? ठीक है, अभी तक स्कूल लेवल पे हमने इस चीज को किस तरीके से करना सीखा था, ठीक है। हम क्या करते थे, P point को लिया x comma y, तो ये दोनों डिस्टेंसेस निकाले, क्या आगे x minus four का square plus under root plus x minus of minus, तो x plus four का square plus y square under the root, that is equal to 10। अब एक काम करो, इसको इधर ले आओ एंड स्क्वेयरिंग कर दो, इधर क्या बचेगा, अंडर रूट हट गया तो क्या आ गया x square plus sixteen minus eight x plus y square as it is equal to, अब यहाँ पे आएगा टेन माइनस दिस का स्क्वायर, तो ए माइनस बी का स्क्वायर लगेगा, that is टेन का स्क्वायर हंड्रेड प्लस इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर जब करेंगे तो रूट हटेगा तो क्या आ जाएगा x square plus sixteen plus eight x plus और माइनस टू ए बी वाली टर्म के अंदर आ जाएगा minus twenty root x plus four का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर। अब देखो x square sixteen y square, x square sixteen y square कटा, माइनस ट्वेंटी वाली टर्म को इधर ले आओ तो twenty root x plus four का square plus that is equal to eight minus eight x इधर आके हो जाएगा सिक्सटीन एक्स एंड ये हंड्रेड।
एज इट इज। अब फिर से स्क्वायरिंग करनी पड़ेगी, तो 20 का square 400, x square plus eight x plus sixteen plus y square that is equal to two fifty six x square plus hundred का टेन थाउजेंड हो जाएगा, टू ए बी वाली टर्म के अंदर आ जाएगा थर्टी टू हंड्रेड एक्स। अब देखो four hundred into eight x thirty two hundred x, तो ये thirty two hundred x and ये थर्टी टू हंड्रेड एक्स कटा, four hundred x square minus two fifty six x square that is one forty four x square, four hundred y square equal to ten thousand में से sixteen into four hundred is sixty four hundred, minus करोगे तो वो बचेगा थर्टी सिक्स हंड्रेड, थर्टी सिक्स हंड्रेड से डिवाइड करो तो one forty four divided by thirty six hundred x square plus four hundred y square divided by thirty six hundred that is equal to one. ये डबल जीरो गए, फोर वन दा फोर नाइन दा, ट्वेल्व पे गया ट्वेल्व, ट्वेल्व पे गया थ्री हंड्रेड तो ट्वेंटी फाइव, तो ये आ गया एक्स स्क्वायर बाय फाइव का square plus y square by. अभी तक ये जो मेथड था, ये मेथड था भैया स्कूल लेवल का, ये समझ में आया? अभी तक ये मेथड किसका था? स्कूल लेवल का। बट अगर मेरे को ये प्रॉपर्टी ऑलरेडी पता है that is P S plus P S dash is two A, तो मैं इसको डायरेक्टली इसके साथ कंपेयर कराऊंगा एंड कंपेयर करा के मेरे को पता चलेगा कि भैया S and S dash are foci, they are foci, दोनों के दोनों फोकस हैं, समझे? क्लियर है ये पॉइंट? श्योर? ठीक है। एंड जो हमें ये टेन दे रखा है बाय कंपैरिजन ये क्या होगा? Two A, ten should be equal to two A, तो ए क्या आ जाएगा? अच्छा, अब अगर ये फोकस है तो ये डिस्टेंस कितना होता है? ए, राइट? तो ए कितना आ गया? फोर, फाइव वैल्यू पुट की तो ई कितना आ गया? और बी स्क्वायर क्या होगा? A square one minus E square, तो ए स्क्वायर क्या आ जाएगा? Twenty five, one minus E square यानी कि sixteen by twenty five, LCM लेके twenty five minus sixteen nine, nine by twenty five, twenty five twenty five cut के नाइन, तो डायरेक्ट इक्वेशन आ गई x square by A square यानी कि ट्वेंटी फाइव, फाइव का square plus y square by B square, B square आ जाएगा थ्री नाइन थ्री का स्क्वायर दैट इज इक्वल टू। अब मेरे को कोई फालतू का लंबा वाला काम करने की जरूरत नहीं है, हम प्रॉपर्टी लगा के कर रहे हैं। समझ में आया ये चीज? पक्का? श्योर? ठीक है। अच्छा, आ, मैंने ना ये स्टार्टिंग ऑफ द बैच में, ठीक है ना, ये चीज तुम्हें समझाई थी, दोबारा ये चीज समझा रहा हूं कि तीन चीजें, पहला complex number x plus iota y, coordinate geometry x comma y, and third vector x i cap plus y j cap. इनके अंदर सिर्फ सिंटेक्स का फर्क है, बाकी ये ऑलमोस्ट सेम है। मैं, मैं नहीं बोलूँगा 100% सेम है, बाकी ये ऑलमोस्ट सेम है। यानी कि अगर मेरे पास x कोमा वाई है उसको मैं x प्लस आइटा वाई लिख सकता हूँ या x i cap plus y j cap लिख सकता हूँ, इनको मैं इंटरचेंज कर सकता हूँ एज पर दी नीड। ये समझे? तो अब यही सारी की सारी चीजें हमारी कॉम्प्लेक्स नंबर में भी एज इट इज ट्रांसफॉर्म हो जाएँगी। अच्छा, कॉम्प्लेक्स नंबर में डिस्टेंस को कौन रिप्रेजेंट करता है? मॉड। ठीक है, डिस्टेंस को कौन रिप्रेजेंट करता है? मॉड। जैसे z का मॉड जो होता है वो क्या होता है? Distance of complex number z from origin. ऐसे ही z1 माइनस z2 का मॉड क्या हो जाएगा? Distance between z1 and z2। तो ये आर्गन प्लेन, ये z1, ये z2, एंड ये जो डिस्टेंस आएगा ये आएगा z1 माइनस z2 का मोड या फिर z2 माइनस z1 का मोड। ये क्लियर है? श्योर? अब जैसे देखो, मान लो अब ये क्वेश्चन है 4 आइटा माइनस 4 आइटा, ठीक है, वो बोल रहा है कि z एक कॉम्प्लेक्स नंबर है सच that z minus 4 iota का mod plus z minus of minus four plus 4 iota का mod is equal to 10। Find locus of z। हाँ जी, क्वेश्चन क्लियर है? ठीक है, अब यहाँ पे क्या बोलने की कोशिश कर रहा है कि z का लोकस निकालना है। अच्छा, z क्या होता है in general? x plus iota y, यानी कि x comma y का लोकस निकालना है सच दैट z का डिस्टेंस 4 आइटा से, एंड ये जो चीज है ना इसको मैं लिख सकता हूँ z minus of minus 4 iota का मोड, हाँ है ना, राइट। तो ये क्या आएगा, z का डिस्टेंस 4 आइटा से, यानी कि ये डिस्टेंस की बात कर रहा है, and z minus of minus 4 iota का मतलब क्या है, z का डिस्टेंस माइनस 4 आइटा से, यानी कि वो इस डिस्टेंस की बात कर रहा है। तो इन दोनों डिस्टेंसेस का सम क्या है? तो ऑब्वियसली यहाँ से तो हमें क्लियर है कि भैया जो 4 आइटा है एंड जो माइनस 4 आइटा है ये फोकस होंगे उस एलिप्स के, एंड ये जो 10 है this should be equal to 2a नहीं, मेजर एक्सिस। अगर वो वर्टिकल है तो वो 2b बन जाएगा, अगर वो हॉरिजॉन्टल है तो वो 2a बन जाएगा। समझ में? अभी ये वर्टिकल है क्योंकि फोकस आ रहा है वर्टिकल लाइन पे, वाई एक्सिस पे, तो ऑब्वियसली वर्टिकल है तो ये किसके बराबर होना चाहिए, 2b। तो यहाँ से b आ गया 5। अगेन सेम चीज है। अब ये जो है फोकस का ये कितना होता है, BE, तो BE कितना आ गया 4, तो E कितना आ गया 4 बाय 5। अब इक्वेशन वही लगेगी, that is a square equal to b square 1 minus e square. तो ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, अच्छा ए स्क्वायर तो निकालना है, बी स्क्वायर कितना आ गया 25 इंटू 1 माइनस ई स्क्वायर यानी कि 16 बाई 25, एलसीएम लेके 25 माइनस 16 9, 25 25 कट के आ गया 9, उल्टा हो गया ना, ए एंड बी इंटरचेंज हो गए। तो इक्वेशन क्या आ जाएगी, x square by a square, a square कितना आ रहा है 9, that is 3 का square plus y square by B square. B square कितना आ गया? 5 का square, that is equal to 1। तो मैंने कुछ इसको x प्लस आइटा वाई लेके पुट करके उसका रियल पार्ट का मोड, रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर अंडर प्रॉपर डेफिनेशन मैंने नहीं लगाई। इनफैक्ट लगाओगे तो यहीं पे पहुँच जाओगे, यहाँ पे यहीं पे पहुँच जाओगे। वो ये वाला प्रोसेस नहीं अब हमें करना। अब हमें यहाँ पे प्रॉपर्टी समझनी है कि दो पॉइंट्स, दो फिक्स पॉइंट्स जहाँ से डिस्टेंसेस का सम कांस्टेंट है, तो वो जो दोनों फिक्स पॉइंट है वो क्या एक्ट करेंगे? फोकस। एक तो ये चीज आ गई, एंड वो जो सम दे रखा है कांस्टेंट, वो जिसके बराबर है वो क्या एक्ट करेगा? मेजर एक्सिस की लेंथ के बराबर एक्ट करेगा। डिपेंडिंग अपॉन कि वो हॉरिजॉन्टल है तो टू ए, वर्टिकल है तो टू बी के बराबर एक्ट करेगा। क्लियर हुआ ये चीज? श्योर, यहाँ तक क्लियर है? ये प्रॉपर्टी बेस्ड है सारा का सारा तुम्हारे सामने है, ठीक है, ये नोट करो। लिमिट्स का कितना कर लिया? कंप्लीट है सबका? कितना इधर बाकी लिमिट्स
सर अभी रखते हैं कुछ।
कल तक हो जाएँगे? कल डिस्कस करनी लिमिट्स मेरे को।
उसके डेरिवेटिव भी है साथ में, वो भी साथ में करना है।
नहीं, वो अलग से करेंगे डिस्कस। अभी कल मैं सिर्फ लिमिट्स का डिस्कस करूँगा। एंड, uh, पैराबोला की फर्स्ट फोर एक्सरसाइजेस सेंगेज की, ठीक है ना, ये डिस्कस करनी है।
बस अपने।
हम्म, चलें।
हाँ जी, अब देखो जैसे वो बोल रहे हैं कि एक फिक्स सर्कल है, centre C one radius R one, and इसके अंदर ये कंटेन कर रहा है सर्कल सी टू को, मतलब सर्कल सी टू मतलब उसका centre C two and radius R two, ठीक। अब वो बोल रहा है कि एक वेरिएबल सर्कल है जो सी वन को इंटरनली टच कर रहा है, सी टू को एक्सटर्नली टच कर रहा है। कैसा दिखेगा वो? काइंड ऑफ दिस, ये सारे है ना ऐसे करके। तो इनके सेंटर जो होंगे वो बोले क्या लोकस बनाएगा, वो लोकस निकालो, समझे? उसका सेंटर क्या लोकस फॉलो कर, वेरिएबल सर्कल का सेंटर क्या लोकस फॉलो करेगा, वो लोकस निकालो। तो उसके लिए मैंने क्या किया, अगेन सी वन सी टू, एक वेरिएबल सर्कल ले लिया सी एंड रेडियस आर। अब ये दोनों क्योंकि एक्सटर्नली टच कर रहे हैं तो सी सी टू क्या हो जाएगा, सी सी टू मतलब सी का सी टू से डिस्टेंस क्या हो जाएगा, दोनों के रेडियस का sum, that is R, R plus R two, and C C one क्योंकि इंटरनली टच कर रहा है तो सी सी वन हो जाएगा बड़े वाला radius that is R one में से आर हटाना, that is R one minus, ये क्लियर है? यही होता है डिफरेंस ऑफ द रेडियाई। अब इनको ऐड कर दो, क्या बन गया, C C one plus C C two is R one plus R two, where R one plus R two is constant, where R one plus R two is तो सी का डिस्टेंस सी वन से फिक्स पॉइंट, सी का डिस्टेंस सी टू से फिक्स पॉइंट, सिर्फ दोनों से डिस्टेंसेस का सम क्या आ रहा है, कांस्टेंट। तो ऑब्वियसली सी क्या फॉलो करेगा, एलिप्स, ठीक है, सी क्या फॉलो करेगा, एलिप्टिकल पाथ, एलिप्स, जिसके सी वन सी टू जो हैं ये क्या एक्ट करेंगे, foci, and R one plus R two क्या एक्ट करेगा, मेजर एक्सिस, ये मेजर एक्सिस की लेंथ एक्ट करेगा। क्लियर हुआ, समझ आया ये चीज पक्का, कोई डाउट इसमें? श्योर, समझ आ गया? सीधे हो जाओ, शाबाश, चलें आगे। अच्छा अब देखो जो इसका पिछला क्वेश्चन था जो हमने किया था, P A plus P B equal to two A, उसके बेसिस पे ना एक गंदगी आती है, ठीक है, वो क्या है, सेम चीज लेके जा रहा हूं अगेन, That is S दे रखा है four comma zero and S dash दे रखा है माइनस फोर कोमा जीरो। तो अब दे रखा है तीन केसेस, P का लोकस ढूंढना है such that P S plus P S dash is 10, P S plus P S dash is 8, P S plus P S dash is 6। तो इस केस में, ठीक है, हमारा P का लोकस, तीनों के केसेस में P का लोकस क्या होगा, अलग-अलग केसेस। अब देखने में तो हमें तीनों केसेस में क्या लग रहा है, दोनों फिक्स पॉइंट से डिस्टेंसेस का सम क्या है, कांस्टेंट। तो ऑब्वियसली तीनों केसेस में हमें लग रहा है कि तीनों केसेस में क्या बनना चाहिए, एलिप्स, बट एक्चुअली में तीनों केसेस में एलिप्स नहीं है,
सेकंड पॉइंट है।
ठीक है ना। नहीं, सेकंड में लाइन सेगमेंट है, थर्ड में नो सॉल्यूशन। अब ध्यान से देखो ऐसा क्या हो रहा है कि तीनों का लोकस ही अलग-अलग बन रहा है, ठीक है ना, ऐसा क्या हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। अच्छा देखो, जब हमने ये प्रॉपर्टी की जिसके अंदर हमने बोला कि PS plus PS dash is constant और 2a और मेजर एक्सिस की लेंथ, ठीक है। अब इसके अंदर हम एक चीज ऑब्जर्व कर सकते हैं कि यहाँ पे एक्चुअली में ये ट्रायंगल बन रहा है एंड इस ट्रायंगल के अंदर दो पॉइंट जो हैं, दो वर्टिसेस फिक्स हैं, एस डैश एंड एस, और जो तीसरा वर्टेक्स है ट्रायंगल का वो वेरिएबल है और वो वेरी करते करते एलिप्टिकल पाथ फॉलो कर रहा है। तो एलिप्टिकल पाथ तब बनेगा जब ट्रायंगल बनेगा और उस ट्रायंगल के दो फिक्स होंगे और तीसरा जो है वो एलिप्टिकल पाथ बनाएगा। मतलब ट्रायंगल बनेगा तो एलिप्टिकल पाथ बनेगा। यहाँ पे ये चीज क्लियर हुई? श्योर? अब ट्रायंगल बनने के लिए ध्यान से देखो, सबसे पहली चीज P। अब ट्रायंगल इनइक्वालिटी याद करो, ट्रायंगल की जो इनइक्वालिटी होती है, ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी क्या होती है? सम ऑफ टू लेंथ्स या sum of two sides must be greater than the third side, right. अच्छा, अब यहाँ पे देखो PS and PS and PS dash, दो साइड्स आ गई, उन दोनों का सम क्या दे रखा है 10। अब इन दोनों का सम क्या दे रखा है 10, और थर्ड साइड इसकी लेंथ क्या आ रही है, what is this 8। तो दोनों का सम 10, 10 is obviously greater than 8, यानी कि यस यहाँ पे ट्रायंगल इनइक्वालिटी बिल्कुल वैलिड है। तो यस P जो है वो S S dash के साथ मिलके क्या बनाएगा, triangle, and in that case yes वो ट्रायंगल का थर्ड वर्टेक्स जो है, जो कि P है, वो क्या बनाएगा, एलिप्टिकल पाथ बनाएगा। तो yes in this case ellipse बनेगा।
ये समझे? अच्छा, अब ये सोचो कि ट्रायंगल इनइक्वालिटी का लिमिटिंग केस लेते हैं। Sum of two sides is greter than the third side. अच्छा, what about अगर sum of two sides equal to third side हो जाए तो वो स्ट्रेट लाइन बनता है। स्ट्रेट लाइन बनता है मतलब वो जो थर्ड वर्टेक्स है वो दोनों पॉइंट्स के ऊपर जो बनेगी लाइन सेगमेंट उसी के ऊपर लाई करेगा। ऐसा क्यों हो रहा है? ध्यान से देखो, एस एस डैश, धीरे धीरे करके इसको नीचे ला रहा हूं तो ट्रायंगल के जो हाइपोटेन्यूज है वो दोनों कम होते जा रहे हैं। एंड जब P इधर आ जाएगा तब exactly PS plus PS dash क्या बन जाएगा, इसी स्ट्रेट लाइन का एस एस डैश के इक्वल बन जाएगा। समझे? तो अब ध्यान से देखो, अब यहां पे उसने क्या बोला, sum of two sides PS plus PS dash क्या दे रखा है, 8, which is in fact equal to the third side. तो सम ऑफ टू साइड्स अब इस केस में क्या हो गया, इक्वल टू थर्ड साइड हो गया। तो अगर इक्वल टू थर्ड साइड है तो इसका मतलब क्या है कि तीनों के तीनों पॉइंट क्या कोलिनियर। P कहां पे लाई करेगा, इसके अंदर वाले पार्ट। अच्छा, बाहर वाले पार्ट पे नहीं लाई कर सकता क्योंकि ये अगर S है, ये S dash है, तो अंदर वाले का P के लिए PS plus PS dash obviously S S dash के बराबर होगा। लेकिन अगर पॉइंट बाहर आ गया S dash, P point इधर हुआ, तो अब मैं PS dash plus PS को मैं इस लेंथ के बराबर नहीं बोल सकता। इनफैक्ट इन दोनों का डिफरेंस होगा ये हाइपरबोला में, मतलब ये चीज यूज होगी क्योंकि हाइपरबोला में डिफरेंस जो होता है वो कांस्टेंट होता है, इलिप्स में सम कांस्टेंट होता है। क्लियर हुआ? तो P जो है वो कहां पे लाई करेगा इस केस में, line segment S S dash, वो भी इंटीरियर, इंटीरियर में लाई करेगा और नहीं लाई कर सकता। ये समझे? अब अगर मैं तीसरी चीज पे आऊं, सम ऑफ टू साइड्स क्या दे रखी है, 6, which is less than the third side. भैया सम ऑफ टू साइड्स तो लेस देन थर्ड साइड होती नहीं है, sum of two sides less than third side होता ही नहीं है। इनफैक्ट देखो इसको ना इस तरीके से समझो कि मेरे को S से S dash तक जाना है, या तो मैं स्ट्रेट लाइन वाले पाथ पे चला जाऊं या तो वाया P होके जाऊं। ये समझे? अगर P तो इसके ऊपर आ गया तो दोनों बराबर हो जाएंगे, मतलब PS plus PS dash would be equal to S S dash. हाँ है ना, मतलब वो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस के बराबर। अच्छा, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पता है ना, दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली जो स्ट्रेट लाइन वाला पाथ होता है वो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है। इससे और कम हो सकता है क्या? नहीं, और कम तो पॉसिबल ही नहीं। तो इस केस में वो क्या बोला है, P एक ऐसा पॉइंट होना चाहिए जहां से दोनों डिस्टेंसेस का सम क्या होना चाहिए, 6, यानी कि छोटे जो सबसे शॉर्टेस्ट पाथ है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, उससे भी कम होना चाहिए। भैया ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो therefore in this case answer is 5, मतलब नो सॉल्यूशन। तो इस केस में कोई भी पॉइंट ऐसा है ही नहीं जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। ये समझे? श्योर? अब एक काम करो, पहले वो क्वेश्चन, फिर ये नोट करो, फिर उसका इस केस में मैं इस चीज को मैं जनरलाइज करके देता हूं इसके बाद, ठीक है? ये नोट करो।
तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है?
इसका, आ, लिखो क्वेश्चन लिखो, Find the locus of the center of circle. Find the locus of the center of circle. Find the locus of the center of circle which touches the given circle C1 internally and the given circle C2 externally and the given circle C2 externally, where C2 lies completely inside C1. Where C2 lies completely inside C1. Clear है? करो, नोट करो। चले।
सर थर्ड केस में ई भी तो ग्रेटर देन वन आ जाएगा अगर निकालेंगे तो।
सॉरी,
थर्ड केस में जब P S plus P dash six होगा तो ई भी ग्रेटर देन वन आएगा, फोर बाई थ्री आएगा, तब भी कह सकते हैं कि एलिप्स नहीं बन सकता।
हम्म, नहीं, इन that case फिर आपका हाइपरबोला बनना चाहिए, लेकिन बन तो वो भी नहीं रहा।
हाँ तो वो भी नहीं।
हाँ, तो फिर वो गलत इंटरप्रिटेशन हो गया।
ठीक है।
डन। अब लिखो eccentric angle, heading eccentric angle and parametric form, eccentric angle and parametric form, ये हेडिंग है। क्लियर है? चलें अब पैरामीट्रिक फॉर्म आएगी एलिप्स की, जैसे पैराबोला की होती है ना eighty square comma two eighty, ऐसे एलिप्स के ऊपर आने वाला जो पॉइंट होगा इन जनरल उसको किस पैरामीटर की फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे वो चीज है। ठीक है, ये देखो तो x square by a square plus y square by b square equal to one, तो ये आ गया ए, ये आ गया बी, ठीक। तो अब हम क्या करेंगे, ए को रेडियस मानते हुए सेम सेंटर सर्कल बना देंगे। इसको बोलते हैं ऑक्सिलरी सर्कल, ठीक है, जिसका रेडियस क्या है ए, सेंटर 0, 0। तो ऑब्वियसली इसकी इक्वेशन जाएगी x square plus y square equal to a square. अब इस सर्कल के ऊपर आने वाला कोई भी जो पॉइंट होगा पैरामीट्रिक पॉइंट, वो होगा a cos theta comma a sine theta. Circle की parametric form a cos theta comma a sine theta. अब इसको सेंटर के साथ ज्वाइन करेंगे तो ऑब्वियसली ये वाला एंगल बन के आएगा theta, and this theta is called eccentric angle. अभी तक देख लो हम एलिप्स के ऊपर नहीं आए हैं, एलिप्स के ऊपर का पॉइंट नहीं लिया हमने, जिसका, जिसको पैरामीट्रिकली हम डिफाइन करेंगे, अभी नहीं लिया। ये जो इसेंट्रिक एंगल होता है ना, ये होता है पैरामीटर। जैसे वो eighty square comma two eighty में वो टी है पैरामीटर, ऐसे ही इसके अंदर जो पॉइंट आएगा वो किसकी फॉर्म में रिप्रेजेंट होगा, ये थीटा की फॉर्म में रिप्रेजेंट होगा, इसेंट्रिक एंगल की फॉर्म में रिप्रेजेंट होगा, और ये है हमारा पैरामीटर। पॉइंट समझे? अब ध्यान से देखो, यहां से मैंने वर्टिकल लाइन बनाई। अब मेरे को ये बताओ वर्टिकल लाइन पे एक्स क्या रहता है? कांस्टेंट। एक्स क्या रहता है? कांस्टेंट। यानी कि ये जो पर्टिकुलर पॉइंट है एलिप्स के ऊपर आने वाला, इसका भी एक्स क्या होना चाहिए? A cos theta comma something y. अब इसका वाई निकालना है तो भैया ये पॉइंट एलिप्स की इक्वेशन को सेटिस्फाई करना चाहिए, उसके ऊपर आ रहा है, तो मैंने ये उठा के इस पॉइंट को उठा के इसके अंदर डाल दिया, क्या बन गया? एक्स स्क्वायर की जगह आ जाएगा a square cos square theta by a square plus y square by b square equal to one. A square a square कटा, इसको उधर ले जाओ, वन माइनस कॉस स्क्वायर थीटा, तो y square by b square is, तो y square is b square sine square theta और y is b sine theta. तो ये बन गया मेरा a cos theta comma b sine theta. Circle का क्या होता है? A cos theta comma a sine theta, इसके अंदर क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा, बस बात खत्म। समझ में आया? तो एलिप्स के ऊपर आने वाला पैरामीट्रिक जो पॉइंट है x square by a square plus y square by b square equal to one, तो इसका पैरामीट्रिक पॉइंट क्या आ गया? A cos theta comma b sine theta, where a and b are constant, obviously semi major axis and semi minor axis, and theta is the parameter.
अब इसके अंदर ऑब्जर्व करने वाली ये बात है कि एलिप्स के ऊपर अगर मैंने एक पॉइंट लिया a cos 45 comma b sin 45, then इसी पॉइंट को ओरिजिन से ज्वाइन करके जो एंगल बनेगा, this angle theta is not 45 degree, जो ये पैरामीटर है, ये तो है ही नहीं पैरामीटर। देखो ध्यान से, हमने ये एलिप्स के ऊपर आने वाले पॉइंट को थोड़ा ना ज्वाइन करके जो एंगल आया उसको पैरामीटर बोला। इस पॉइंट का जो कॉरस्पॉन्डिंग पॉइंट आएगा ऑक्सिलरी सर्कल के ऊपर, उसका जो सेंटर के साथ एंगल बनेगा वो होगा पैरामीटर, वो होगा एक्चुअली में एंगल थीटा। मतलब सबसे पहले अगर हमें देखना है कि यहाँ पे ये जो एंगल 45 डिग्री हम यूज कर रहे हैं वो 45 डिग्री एक्चुअली में क्या है, कैसे प्लॉट होगा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले बनाएँगे ऑक्सिलरी सर्कल, इसका कॉरस्पॉन्डिंग पॉइंट लेंगे ऑक्सिलरी सर्कल के ऊपर और ये पॉइंट आएगा a cos 45 comma a sin 40। अब इसको जब तुम सेंटर के साथ ज्वाइन करोगे तो इसका जो एंगल है वो बन के आएगा फाइनली पैरामीटर 45 डिग्री। ये समझ में आया? तो एलिप्स के पॉइंट को डायरेक्टली सेंटर के साथ ज्वाइन करके जो लाइन बनेगी उसका एंगल 45 नहीं होगा, उसका एंगल पैरामीटर नहीं होगा, उसका कॉरस्पॉन्डिंग पॉइंट तुम्हें लेके जाना पड़ेगा ऑक्सिलरी सर्कल के ऊपर, फिर उस पॉइंट को सेंटर के साथ ज्वाइन करना पड़ेगा, उसका जो लाइन सेगमेंट का एंगल बनेगा वो है पैरामीटर। तो यहाँ पे पैरामीटर उसके कॉरस्पॉन्डिंग ऑक्सिलरी सर्कल के थ्रू डिफाइंड हो रहा है। पॉइंट समझे? तो यहाँ पे तीन टर्म्स आई, पहला ऑक्सिलरी सर्कल, मेजर एक्सिस को डायमीटर मानते हुए जो सर्कल बनता है with the same centre, right, that circle is called auxiliary circle. ठीक है, ऑक्सिलरी सर्कल के ऊपर एक पॉइंट लिया a cos theta comma a sin theta, उसको जब सेंटर के साथ ज्वाइन किया 0 कॉमा 0 के साथ, तो उसका एंगल बन के आएगा theta, and that theta is nothing but the parameter. किसका? एलिप्स के ऊपर आने वाले पॉइंट का। समझे? बट अभी तक एलिप्स के साथ कैसे कनेक्ट करना है इसको अभी तक हमने वो नहीं देखा। तो उसके लिए हमने क्या किया, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ किया एक्सिस के ऊपर, तो वहाँ पे जहाँ पे वो एक्स सॉरी अपने एलिप्स को टकरा रहा है वो पॉइंट का एक्स सेम हो जाएगा a cos theta. Y obviously निकालने के लिए इसको हमने एलिप्स की इक्वेशन में पुट करके वाई निकाल लिया, that is b sin theta, तो पॉइंट आ गया a cos theta comma b sin theta. तो अगेन इसको जब मैं एलिप्स के सेंटर के साथ ज्वाइन करूँगा तो वो लाइन सेगमेंट जो एंगल बनाएगी that is not the parameter जो कि इस पॉइंट के लिए यूज हो रहा है। उसके लिए हमें इस पॉइंट का कॉरस्पॉन्डिंग पॉइंट लेके जाना पड़ेगा ऑक्सिलरी सर्कल के ऊपर, एंड उस कॉरस्पॉन्डिंग पॉइंट को हमें सेंटर से ज्वाइन करना पड़ेगा। फिर वो जो लाइन सेगमेंट ओरिजिनल मतलब sorry with positive direction of x axis के साथ जो एंगल बनाएगी वो एंगल होगा हमारा पैरामीटर। पॉइंट क्लियर हुआ? श्योर पॉइंट क्लियर हुआ? पक्का? ये नोट करो,
सर वो अपने सेंटर
मैं इसके लास्ट में कराऊँगा वो चीज।
जब यहाँ पे एलिप्स पे जो पॉइंट आया a Cos theta और b sin theta उसके बाद बता दो।
एलिप्स के ऊपर पॉइंट आया ए cos theta comma,
A cos theta comma b sin theta आ गया उसके बाद
हाँ, तो अब ये पॉइंट ही हमारा पैरामीट्रिक पॉइंट है, बस मैंने ये बोला,
फिर उसके बाद वो ड्रॉ किया गया।
मैंने बोला कि इसी को जब ओरिजिन सेंटर्स के साथ ज्वाइन करोगे तो इसका जो ये एंगल आएगा ये एंगल थीटा नहीं होगा, जो इस पॉइंट के लिए थीटा यूज हो रहा है ना, ये थीटा ये वाला एंगल नहीं होगा, कि उसी को हमने जैसे सर्कल के अंदर तो क्या होता है उसी को ज्वाइन करके जो एंगल बनेगा वही होगा, एलिप्स में नहीं होगा। तो एलिप्स में वो एंगल कैसे बनेगा, इस पॉइंट का कॉरस्पॉन्डिंग पॉइंट लेना पड़ेगा उसके ऑक्सिलरी सर्कल के ऊपर, फिर उसको ज्वाइन करना पड़ेगा, वो, वो लाइन सेगमेंट जो बनाएगा एंगल, वो एंगल है हमारा एलिप्टिक, एलिप्स का पैरामीट्रिक एंगल। डन।
हाँ जी चलें। हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो। Find the point on ellipse, find the point on ellipse x square by 6 plus y square by 2 equal to 1. Find the point on ellipse x square by 6 plus y square by 2 equal to 1 whose distance from the center is root 5. Whose distance from the center is root 5. अब देखो यहाँ पे पैरामीट्रिक फॉर्म कैसे हेल्प करेगी, ठीक है। X square by 6 plus y square by equal to 1। तो अब ये जो एलिप्स है इसका ए क्या आ रहा है रूट सिक्स एंड बी क्या आ रहा है रूट टू, ये आ गया। तो इसके ऊपर आने वाला कोई भी पैरामीट्रिक पॉइंट जो होगा वो क्या होगा, A that is root six cos theta comma B root two sine theta. कोई डाउट? अब ये डिस्टेंस क्या होना चाहिए, रूट फाइव। तो निकाल लो distance formula, x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर अंडर द रूट, उसको रूट फाइव कर दो, ये जीरो कॉमा जीरो है। तो क्या आ गया, root six cos theta minus zero that is root six cos theta का स्क्वायर करो, six cos square theta plus similarly root two sine theta minus zero, root two sine theta का square two sine square theta under the root, ये क्या होना चाहिए रूट फाइव। स्क्वायरिंग कर दो, ठीक है। तो इधर आएगा six cos square theta plus two sine square theta is five. अब एक काम करो, साइन स्क्वायर थीटा को लिखो या फिर कॉस स्क्वायर थीटा को लिखो one minus sine square theta. तो क्या आ गया, minus six sine square theta plus two sine square theta minus four sine square theta. ये इधर सिक्स आ गया, सिक्स उधर जाके फाइव के साथ बन के क्या बन गया, six minus five, sorry five minus six minus one. तो साइन स्क्वायर थीटा क्या आ गया, यानी कि साइन थीटा क्या आ गया, Plus minus one by two. तो sine theta one by two, sine theta minus one by two, इसका आएगा फर्स्ट टू क्वाड्रेंट्स के अंदर एंड इसका आएगा थर्ड एंड फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर। क्या आएगा angle? Pi by, uh, thirty degree ना, तो पाई बाय सिक्स एंड साथ में five pi by six and इधर आ जाएगा seven pi by six, pi plus pi by six and two pi minus pi by six, that is eleven pi by six. अब इन कोपैरामीट्रिक पॉइंट्स के अकॉर्डिंगली पॉइंट निकालना तुम्हें, ठीक है। तो क्या पॉइंट आ जाएगा? Root six cos theta comma root two sine theta. एक बार थीटा को पहले ये पुट कर दो, फिर ये पुट कर दो, फिर ये एंड फिर ये, तो चारों के चारों पॉइंट्स आ गए, बात खत्म। क्लियर हुआ? श्योर? जल्दी। आपका ध्यान पढ़ाई पे है, फोन पे रिप्लाई करने पे है? फर्क नहीं पड़ता। वो भी हो सकता है ये चेक कर रहे हो कि वहां पे बैठ के पढ़ रही है, मेरा फोन देख रही है। वो टाइम ऑलरेडी सेट होगा ना क्लास के बाद, फिर मोबाइल अंदर रखो। चलें।
Find the greatest area of rectangle. Find the greatest area of rectangle. Find the greatest area of rectangle that can be inscribed, that can be inscribed in an ellipse, in an ellipse x square by a square plus y square by b square equal to 1. X square by a square plus y square by b square equal to 1. ठीक है, ये देखो, तो ये a ये b, अब जो रेक्टेंगल होगा क्योंकि एलिप्स सिमेट्रिक है एक्स एक्सिस वाई एक्सिस में, तो जो रेक्टेंगल बनेगा वो भी क्या होगा, सिमेट्रिक। कहने का मतलब है कि अगर मान लो ये a cos theta comma b sin theta है जो कि पैरामीट्रिक पॉइंट है इसका, तो ये वाला पॉइंट क्या आ जाएगा, minus a cos theta comma b sin theta, and correspondingly ये क्या आ जाएगा, a cos theta comma minus b sin theta, and ये दोनों का नेगेटिव होकर आ जाएगा minus a cos theta comma minus b sin theta. तो कहने का मतलब है ये वाली जो लेंथ है वो हो जाएगी b sin theta b sin theta, that is two b sin theta, and ये a cos theta a cos theta और ये लेंथ हो जाएगी टू ए कॉस थीटा। हाँ जी, कोई डाउट? तो जो एरिया ऑफ रेक्टेंगल होगा वो क्या आ जाएगा, two a cos theta into two b, तो टू ए बी अलग कर लिया and two sine theta cos theta sine two theta. तो यस, ये थीटा पे डिपेंड कर रहा है, जैसे जैसे थीटा वेरी करेगा एरिया वेरी करेगा, लेकिन sine two, two theta, theta जैसे मर्जी वेरी करे, साइन टू थीटा की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, 1, तो मैक्सिमम एरिया क्या आ जाएगा, टू ए बी। एंड उसके लिए मेरे को पता होना चाहिए कि साइन टू थीटा 1 होगा, यानी कि टू थीटा क्या होगा 90 डिग्री, यानी कि थीटा क्या होगा, तो 45 डिग्री के अकॉर्डिंगली जो पैरामीट्रिक पॉइंट्स बनेंगे उनका उस रेक्टेंगल का एरिया सबसे ज्यादा आएगा। क्लियर हुआ?
सर इसकी जो वर्टिकल वर्टिसेस है इसको फोकस से पास करना चाहिए।
नहीं, जरूरी नहीं है, वो तो डिपेंड करता है कि जो लेटस रेक्टम के एंड पॉइंट है उसका पैरामीट्रिक पॉइंट क्या आ रहा है, वो तो उसके ऊपर डिपेंड करता है। क्लियर है ये? ये नोट कर लो।